हेलो दोस्तों, राधे राधे, कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सब अच्छे होंगे। आज हम आपको हरियाली तीज पूजा विधि और इसका महत्व क्या है हम आपको वीडियो में बताएंगे। आप सभी लोग वीडियो पर बने रहिएगा। वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक शेयर जरूर करें। हिंदू धर्म में तीजों का विशेष महत्व होता है। हर साल सावन मास के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि को हरियाली तीज मनाई जाती है। हरियाली तीज का त्यौहार भगवान भोलेनाथ और माता पार्वती के पुनर्मिलन का प्रतीक है। ऐसे में इस दिन भगवान शंकर और माता पार्वती की पूजा करने से बहुत ही शुभ फल मिलता है। इसलिए भगवान भोलेनाथ और माता पार्वती की पूजा करनी चाहिए। इस तीज को छोटी तीज या श्रावण तीज के नाम से भी जाना जाता है। इस दिन भगवान शंकर और माता पार्वती का विधि विधान से पूजन होता है। सुखद वैवाहिक जीवन की प्राप्ति होती है। इस पूजा को करने से पति की आयु लंबी होती है और अच्छा स्वास्थ्य मिलता है, तरक्की होती है। अगर सुहागन महिलाएं इस व्रत को रखती हैं और अगर कन्याएं इस व्रत को रखती हैं तो उनको बहुत सुंदर सा वर भी मिलता है। हरियाली तीज की पूजा विधि की कुछ इस प्रकार से है। हरियाली तीज के दिन महिलाएं सुबह स्नान आदि करके निर्व्रत होकर मायके से आए हुए कपड़े पहने एक चौकी पर माता पार्वती के साथ भगवान शिव और गणेश जी की प्रतिमा स्थापित करें। माँ पार्वती को सोलह श्रृंगार की सामग्री चढ़ाएं। साड़ी, अक्षत, धूप, दीप, गंध आदि अर्पित करें। भगवान भोलेनाथ के लिए भांग, धतूरा, अक्षत, बेलपत्र, सफ़ेद फूल, गंध, धूप, वस्त्र आदि चढ़ाएं। शिव परिवार की पूजा करते हुए हरियाली तीज की कथा कहें और पूरे परिवार को सुनाएं। हरियाली तीज के दिन ही भगवान शिव ने माता पार्वती को पत्नी रूप में स्वीकार करने का वरदान दिया था। इस दिन भगवान शिव और माता पार्वती की पूजा करने से व्यक्ति को माता पार्वती और भगवान शिव दोनों लोगों की कृपा प्राप्त होती है। साथ ही इस दिन हरे रंग का भी विशेष महत्व होता है। हरे रंग की चूड़ियां और हरे रंग के वस्त्र पहनने का भी रिवाज है। ऐसा इसलिए किया जाता है, शास्त्रों में महिलाओं को प्रकृति का रूप माना गया है, तो इसलिए हरे रंग के कपड़े और हरे रंग की चूड़ियां इस दिन जरूर पहननी चाहिए। हरियाली तीज के दिन कुछ बातों का ध्यान भी आपको रखना चाहिए। हरियाली तीज में व्रत के दिन सूर्योदय से पहले सरगी खाते हैं, फिर सूर्योदय के साथ ही निर्जला व्रत प्रारंभ हो जाता है। सरगी के समय ही ठीक से पानी पी लेना चाहिए। यदि आपकी सेहत ठीक नहीं है तो आपको निर्जला व्रत करने से बचना चाहिए, क्योंकि ये आपकी सेहत पर बुरा प्रभाव डाल सकता है। हरियाली तीज व्रत रखने वाली महिलाएं पूजा के समय माता गौरी को श्रृंगार की सामग्री जरूर अर्पित करें। हरियाली तीज की रात को व्रत रखने वाली सुहागिन महिलाओं को रात को सोना नहीं चाहिए, बल्कि रात भर जागरण करना चाहिए। हरियाली तीज के दिन महिलाओं को बिल्कुल भी गुस्सा नहीं करना चाहिए। मन को शांत रखकर माँ पार्वती को की पूजा आराधना करनी चाहिए। हरियाली तीज के दिन अपने पति से किसी भी प्रकार का विवाद ना करें, उनसे झूठ ना बोलें। तो ये कुछ नियम हैं जो कि आपको हरियाली तीज के दिन जरूर करने चाहिए। आई होप वीडियो आपको पसंद आई होगी दोस्तों। अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो मुझे कमेंट करके जरूर बताना। वीडियो को लाइक करना, शेयर करना। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा। हम फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।